Radio Khanchi में आप सबका स्वागत है। मैं प्रज्ञा गुप्ता, सहायक प्राध्यापक, स्नातकोत्तर हिंदी विभाग, रांची वीमेंस कॉलेज, रांची। आज मैं आप सबसे काव्य लक्षण पर चर्चा करूँगी। काव्य लक्षण स्नातकोत्तर द्वितीय सेमेस्टर के पाठ्यक्रम में सम्मिलित है। यह स्नातक के पाठ्यक्रम में भी शामिल है। दरअसल काव्य का स्वरूप अत्यंत व्यापक है और जितना व्यापक है उतना सूक्ष्म भी। अतः इसे लक्षण की परिधि में बद्ध करना बड़ा कठिन है। काव्य विषयक प्राचीन धारणाओं का अनुशीलन करने पर पता चलता है कि विभिन्न आचार्यों ने अपने अपने ढंग से काव्य के लक्षणों का उल्लेख किया है। शब्द प्रधान काव्य लक्षण का निर्माण करने वाले आचार्यों में दंडी, अग्निपुराणकार और पंडितराज जगन्नाथ हैं। और रस अन्वित काव्य लक्षण प्रस्तुत करने वालों में भोज, मम्मट, चंडीदास और विश्वनाथ प्रमुख हैं। अग्नि पुराणकार के अनुसार संक्षेप में इष्ट अर्थ को प्रकट करने वाली पदावली से युक्त वह वाक्य काव्य है जिसमें दोष का अभाव हो, गुण वर्तमान हो और वाक्य अलंकृत हो। अग्नि पुराणकार लिखते हैं, संक्षेपात वाक्यम इष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, काव्यम स्फुरत अलंकार गुणवद्दोष वर्जितम। आचार्य दंडी के अनुसार इष्टार्थ या मनोरंजन चमत्कृत हृदय आह्लादक अर्थ से युक्त पदावली शब्द समूह काव्य है। यहाँ चमत्कृत अर्थ से पूर्ण शब्द समूह यह पदावली को काव्य कहा गया है। दंडी कहते हैं, शरीरम तावत इष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली। काव्य का रस अन्वित लक्षण प्रस्तुत करने वाले आचार्यों का नेतृत्व महिम भट्ट ने किया है। काव्य लक्षण में रस के समावेश की परंपरा का आरंभ महिम भट्ट से ही होता है। महिम भट्ट कहते हैं, अनुभाव विभावानाम वर्णः काव्यम उच्यते। आगे चलकर मम्मट व्यवस्थित वैज्ञानिक लक्षण करते हैं और पूर्ववर्ती सभी परिभाषाओं में सामंजस्य सामंजस्य उपस्थित करते हुए लिखते हैं, तद दोषो शब्दार्थो सगुणावर्ण अलंकृति पुनः क्वापि। यानी मम्मट के अनुसार दोष रहित गुणयुक्त सामान्यतः अलंकार सहित और कदाचित अलंकार भी रहित शब्दार्थ को काव्य कहते हैं। मम्मट की परिभाषा का सबसे बड़ा दोष यह है कि आचार्य मम्मट ने अलंकार प्रयोग में अपवादतः मुक्ति का अवकाश तो दिया, पर दोष रहित एवं गुण के सद्भाव को अनिवार्य सा कर दिया, जिस कारण परवर्ती आचार्यों में कविराज विश्वनाथ ने इसकी आलोचना की। आचार्य मम्मट का खंडन कर आचार्य विश्वनाथ ने अपनी परिभाषा दी और कहा, वाक्यम रसात्मकम काव्यम।
अर्थात रस जिस काव्य की आत्मा के रूप में प्रतिष्ठित हो, वही काव्य है। आचार्य विश्वनाथ की यह परिभाषा काफ़ी लोकप्रिय है, पर इस परिभाषा का सबसे बड़ा दोष है अव्याप्ति। इसका कारण है कि वही काव्य काव्य है जिसमें रसात्मक गुण है, पर जिस काव्य में रस परिपुष्ट नहीं हो पाता, मात्र भाव का ही सुंदर विन्यास दिखता है, वह भला क्या है। तो इसके बाद सबसे अर्वाचीन लक्षण पंडित राज जगन्नाथ देते हैं। वे कहते हैं, रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, अर्थात रमणीय अर्थ का प्रतिपादक शब्द काव्य है। इसकी व्याख्या यूँ की जा सकती है कि जिस शब्द या जिन शब्दों के अर्थ के बार बार अनुसंधान करने से, मनन करने से रमणीयता एवं अलौकिक चमत्कार की अनुभूति हो, वह काव्य है। हमारे आचार्य उक्त लक्षणों के अनुसार विशिष्ट शब्द या वाक्य ही को काव्य मानने वाले नहीं हैं, बल्कि शब्द और अर्थ दोनों को काव्य मानने वाले हैं। भामह ने काव्य का लक्षण किया और कहा, शब्दार्थौ सहितौ काव्यम, अर्थात शब्द और अर्थ से युक्त रचना को काव्य कहते हैं। भामह का यह लक्षण अति व्याप्ति दोष से दूषित है, क्योंकि शब्द और अर्थ से युक्त तो व्याकरण, दर्शन आदि के ग्रंथ भी होते हैं, जो काव्य नहीं कहे जाते। इस दोष को दूर करने के लिए इस पंक्ति का अर्थ विभिन्न प्रकार से किया गया। डॉक्टर नगेंद्र ने इसका अर्थ इस प्रकार किया और कहा, सहित अर्थात सामंजस्यपूर्ण शब्द अर्थ को काव्य कहते हैं। आगे रुद्रट ने भी भामह के अनुकरण पर शब्द और अर्थ के समन्वय को ही काव्य माना। आनंदवर्धन और अभिनव गुप्त ने भी शब्दार्थ को ही काव्य माना, अर्थात बाह्य शब्द और आंतरिक अर्थ ही सम्मिलित होकर काव्य को स्वरूप प्रदान करते हैं, ऐसा आनंदवर्धन और अभिनव गुप्त का मानना है। कुंतक कहते हैं, भामह के लक्षण का ही स्पष्टीकरण करते हुए कहते हैं, शब्दार्थौ सहितौ वक्र कवि व्यापार शालिनी बंधे व्यवस्थितौ काव्यम तद्विदाह्लाद कारिणी, अर्थात आह्लाद कारक कवि व्यापार से युक्त सुंदर रचना को, व्यवस्थित शब्द और अर्थ को काव्य कहते हैं। ये सभी आचार्य शब्द और अर्थ दोनों की प्रधानता मानने वाले हैं। दरअसल देखा जाए तो वास्तव में काव्य का शरीर शब्द और अर्थ है, रस आत्मा है, शौर्य आदि गुण है, अंगों के सुगठन के समान रीतियाँ हैं और कुंडल के समान अलंकार हैं।
कविता का कोई सर्वमान्य लक्षण होना कठिन है। इसके अनेक कारण हैं। कविता के संबंध में कलाकारों के दो प्रकार के मनोभाव हैं। कोई कविता को केवल मनोरंजन का साधन समझते हैं और कोई इसके विपरीत कुछ कलाकार ऐसे हैं जो कविता के प्रशंसक ही नहीं, पुजारी भी हैं। तो लक्षण भिन्नता के जो मुख्य कारण हैं, ऐसे ही मनोभाव हैं। देखा जाए तो कविता के मुख्यतः दो पक्ष सामने आते हैं, एक भाव पक्ष, दूसरा कला पक्ष। इस दृष्टि से लक्षणों की परीक्षा की जा सकती है। रमणीय अर्थ के प्रतिपादक शब्द या रसात्मक वाक्य को काव्य कहने से कला पक्ष छूट जाता है। काव्य प्रकाश में निर्दोष, सगुण तथा सालंकार शब्द और अर्थ को काव्य कहते हैं। इस लक्षण में कला पक्ष तो है, पर भाव पक्ष का अभाव है। ऐसे ही रीतिरात्मा काव्य से में कला पक्ष तो है, पर भाव पक्ष नहीं। रीति को काव्य की आत्मा मानना भी यथार्थ नहीं है। काव्य से आत्मा ध्वनि, यह यथार्थ है, पर इसमें कला पक्ष की उपेक्षा है। तो इस तरह से देखते हैं कि पहले में शब्द की, दूसरे में अर्थ की प्रधानता है। कहना चाहिए कि कहीं शरीर है तो आत्मा नहीं, और आत्मा है तो शरीर नहीं। इस तरह संस्कृत के विद्वानों ने काव्य के लक्षण पर विचार किया है। आगे पाश्चात्य विचारकों के अनुसार काव्य के क्या अभिलक्षण हैं, ये हम देखते हैं। डेनिस ने कविता को प्रकृति का अनुकरण बतलाया है और कहा, poetry is an imitation of nature by a pathetic and humorous speech. और रस्किन ने तो स्पष्ट कहा है कि कविता कल्पना के द्वारा रुचिर मनोवेगों के लिए रमणीय क्षेत्र प्रस्तुत करती है। वर्ड्सवर्थ वर्ड्सवर्थ के अनुसार poetry is the spontaneous overflow of powerful feelings, अर्थात उत्कट भावना का सहज उद्रेक काव्य है। यह लक्षण कविराज विश्वनाथ का प्रतिरूप है। कॉलरिज का कथन है, काव्य लक्षण उत्तम शब्दों की उत्तम रचना है। Poetry is the best words in the best order. यह कथन वामन के लक्षण से मिलता जुलता है। मैथ्यू अर्नल्ड कहते हैं, poetry is at bottom a criticism of life, यानी कविता जीवन की आलोचना है। अर्नल्ड की इस परिभाषा को महत्वपूर्ण माना गया, परंतु इसमें भी संपूर्णता का अभाव है, क्योंकि कविता के अलावा साहित्य के दूसरे रूपों में भी जीवन की समीक्षा संभव है। तो इस तरह हम देखते हैं कि पाश्चात्य काव्य संबंधी धारणाओं का सार यह है कि वहाँ भाव, बुद्धि, कल्पना और शैली के सामंजस्य को ही सुंदर कविता माना गया। संस्कृत काव्यशास्त्र के अनुकरण पर हिंदी के रीति काल में काव्य चिंतन का जो अभिनय किया गया, उसमें मौलिकता का अभाव है। रीतिकालीन आचार्यों से अधिकांश ने संस्कृत के काव्य लक्षणों को ही अपनी परिभाषा का आधार बनाया। रीतिकाल के प्रसिद्ध कवि ठाकुर कह, कहते हैं, पंडित और प्रवीणों को जो चित हरे सो कवित कहावे। यानी जो पंडितों और कला प्रवीणों को मुग्ध करता है वह काव्य है। स्पष्टतः ठाकुर कवि का यह लक्षण एकांगी है, क्योंकि कविता का लक्ष्य मनोरंजन या केवल मनोरंजन नहीं हो सकता। आचार्य केशवदास ने कहा, राजत रंच न दोष युक्त कविता बनिता मित, बूंदक हाला परत ज्यो गंगा घट अपवित्र। आगे कुलपति ने भी काव्य की परिभाषा दी और कहा, जगते अद्भुत सुख सदन शब्दरु अर्थ कवित, यह लक्षण मैंने कियो समुझी ग्रंथ बहुचित। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल में कवियों और आलोचकों ने अपने हिसाब से काव्य लक्षण को परिभाषित किया है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के अनुसार अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है, जिसे सरल, प्रत्यक्षमूलक और रचनात्मक होना चाहिए। द्विवेदी जी सादगी, असलियत और जोश, ये तीनों गुण कविता के लिए अपेक्षित मानते हैं, पर उनकी उपयुक्त मान्यताएँ केवल कविता के कला पक्ष का ही प्रतिनिधित्व कर पाती हैं। हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध आलोचक आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने तो कविता के लक्षण पर विचार करते हुए कविता क्या है एक निबंध ही पूरा लिखा है। उसी निबंध में आचार्य शुक्ल ने कविता की जो परिभाषा दी है, काव्य के जो लक्षण बताए हैं, वो इस प्रकार हैं। शुक्ल जी कहते हैं, जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति की साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है, उसे ही कविता कहते हैं। इस प्रकार शुक्ल जी ने वाक्यम रसात्मकम काव्यम को ही नई अर्थवत्ता प्रदान की है। इसमें मौलिकता के साथ साथ अनावश्यक फैलाव भी हो गया है। बाबू गुलाब राय के अनुसार काव्य संसार के प्रति कवि की भाव प्रधान मानसिक प्रतिक्रियाओं की कल्पना के ढांचे में ढली हुई श्रेय की प्रेय रूपा प्रभाव उत्पादक अभिव्यक्ति है। छायावाद के प्रख्यात कवि जयशंकर प्रसाद की दृष्टि में कविता आत्मा की संकल्पात्मक अनुभूति है। वहीं महादेवी वर्मा कहती हैं, कविता कवि विशेष की भावनाओं का चित्रण है और वह चित्रण इतना ठीक है कि उससे वैसी ही भावनाएँ किसी दूसरे के हृदय में आविर्भूत हो जाती हैं। इसमें हम देखते हैं कि रस निष्पत्ति की वही प्रक्रिया है जिसका नाम साधारणीकरण है। छायावाद के प्रतिष्ठित कवि सुमित्रानंदन पंत भी काव्य को परिभाषित करते हैं और कहते हैं कि कविता परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। उन्होंने वाल्मीकि और शैली की भांति काव्य को विषादमय क्षणों की वाणी घोषित किया और कहा, वियोगी होगा पहला कवि, आह से निकला होगा गान, निकल कर नयनों से चुपचाप बही होगी कविता अनजान। इस प्रकार काव्य लक्षणों की समीक्षा से यह स्पष्ट होता है कि कवियों और विवेचकों ने काव्य लक्षणों में कहीं तो उसकी मनमोहक शक्ति की प्रशंसा की है और कहीं उसके रमणीय गुणों का निदर्शन किया है। कहीं तो कवि की चित्तवृत्ति का वर्णन पाया जाता है और कहीं उनके विचारों का, जिनसे कविता का प्रादुर्भाव होता है। किसी ने भाव पर, किसी ने कल्पना पर, किसी ने रचना शैली पर, किसी ने प्रकाशन शक्ति पर, किसी ने उद्दीपक शक्ति पर तो किसी ने रहस्य पक्ष पर बल दिया है। कोई काव्य को आनंद मूलक कोई कला मूलक कोई भाव मूलक कोई अनुभूति मूलक कोई आत्मवृत्ति मूलक और कोई जीवन वृत्ति मूलक कहते हैं। काव्य के उक्त विवेचन में जो भिन्नता पाई जाती है, उससे किसी एक निश्चित सिद्धांत पर नहीं पहुँचा जा सकता। कुल मिलाकर हम कह सकते हैं संक्षेप में कि सहृदयों के हृदयों की आह्लादक रुचि रचना काव्य है। सहृदयों के हृदयों की आह्लादक रुचिर रचना काव्य है। यहाँ रुचिर से कला पक्ष का और आह्लादक से भाव पक्ष का बोध होता है। उम्मीद है इस परिचर्चा से आप सभी लाभान्वित होंगे। धन्यवाद।